तो youcanearn YouTube channel को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएँ सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ।
नमस्कार, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel में। क्या आपको पता है सरकार सीधे तौर पर अब यह काम करने जा रही है जिसको जानकर आप चौंक जाएंगे। चुनाव से पहले सरकार महिला किसानों की सम्मान निधि कर सकती है दोगुनी। प्रधानमंत्री किसान निधि के बजट में महिलाओं को बारह हजार रुपये देने की घोषणा संभव। 26 करोड़ किसान बनाते हैं बड़ा मतदाता समूह। देश में 26 करोड़ से अधिक किसान हैं जो 1.4 अरब आबादी वाले देश में अपने परिवारों के साथ एक बड़ा मतदाता समूह है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक कुल किसानों से साठ फीसदी महिलाएं हैं, लेकिन उनमें से तेरह परसेंट से भी कम के पास अपनी ज़मीन है। महिला किसानों को वित्तीय सहायता बढ़ाने से सरकारी वित्त पर कोई महत्वपूर्ण प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि साढ़े पाँच सौ अरब डॉलर के अनुमानित बजट में यह राशि बेहद कम होगी। आइए हम लोग डिटेल में चर्चा करते हैं कि चुनाव से पहले सरकार महिला किसानों को लुभाने जा रही है, उनके सम्मान निधि को दोगुना कर सकती है। आम चुनाव 2024 से पहले केंद्र सरकार प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि कार्यक्रम के तहत पात्र महिला किसानों को मिलने वाले वार्षिक भुगतान को दोगुना कर बारह हजार रुपए करने पर विचार कर रही है। एक फरवरी को आने वाले बजट में इसकी घोषणा हो सकती है। pm modi लगातार अपने संबोधन में महिलाओं को सशक्त बनाने की बात कहते रहते हैं और सरकार का यह कदम उसी दिशा में माना जा रहा है। हालांकि कृषि एवं वित्त मंत्रालय ने इस संबंध में कोई टिप्पणी नहीं की है। सूत्रों की माने तो बजट में इस आशय की घोषणा के बाद इस कदम से सरकार पर बारह हजार करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ बढ़ेगा। modi सरकार ने 2019 के आम चुनाव से पहले भूस्वामी महिला किसानों को आर्थिक भुगतान वाली इस योजना की घोषणा की थी। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि कार्यक्रम के तहत सरकार पुरुष और महिला दोनों किसानों को सालाना छह हजार रुपये ट्रांसफर करती है। फिर भी अगर आपका केवाईसी नहीं है या और किसी समस्या से आप ग्रसित हैं तो यकीनन जल्द से जल्द जाइए और आप अपने केवाईसी को अंजाम दीजिए। अगर आप महिला किसान हैं तो आपके लिए बल्ले बल्ले बहुत बड़ी खबर यही है जो वीडियो में बताया हूं कि आपको छः हज़ार नहीं बल्कि बारह हज़ार रुपये सरकार दे सकती है। महिला किसानों को बहुत फायदा होने वाला है। निवेदन करता हूं अगर जानकारी अच्छी लगी वीडियो पर पहली बार है वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे ताकि भविष्य में ऐसी जानकारी आपको मिलती रहे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो youcanearn YouTube channel को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएँ सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ।